नमस्कार दोस्तों, हेल्प वीडियो हिंदी में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी तक आपने हमारे हेल्प वीडियो हिंदी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और पास बेल आइकन को दबा दें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। दोस्तों आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री यशस्वी योजना के बारे में। तो दोस्तों इस योजना में आपके छात्र या छात्राओं को किस प्रकार की स्कॉलरशिप मिलेगी और इसमें आपको क्या क्या करना पड़ेगा, इसके बारे में आज इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी मिलेगी, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहे। दोस्तों पीएम यशस्वी योजना में कक्षा 9वीं से 12वीं के छात्र व छात्राओं के लिए स्कॉलरशिप सरकार द्वारा दी जाती है। तो ये योजना केंद्र सरकार द्वारा संचालित की जाती है। इसमें यदि कक्षा 9वीं के लिए 75,000 रुपये की स्कॉलरशिप राशि आप जीत सकते हैं और कक्षा 12वीं के लिए 1,25,000 रुपये की आप राशि जीत सकते हैं। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया होगा जो आपको इस वेबसाइट पे लेके आ जाएगा। इस वेबसाइट पे आने के बाद में आपको न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन here पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। यहाँ से आप इसमें रजिस्ट्रेशन करके अपने बच्चे को इस स्कॉलरशिप योजना के अंतर्गत आप फॉर्म भर सकते हैं। तो फॉर्म भरने की तारीख 11 जुलाई 2023 से 10 अगस्त 2023 तक है, यानी कि आज 6 अगस्त हो चुकी है। अभी 4 दिन ही आपको फॉर्म भरने की बचे हैं, तो इससे पहले आपको फॉर्म भरना होगा। जो भी लास्ट तारीख 10 अगस्त 2023 तक है, उससे आपको पहले इसमें फॉर्म भरना होगा। तो योग्यता की बात करें तो कक्षा 9वीं के छात्र छात्रा जिनकी जन्मतिथि 1/4/2007 से 31/3/2023 तक हो और 2022-23 के सत्र की कक्षा 8वीं पास की हो, यानी कि आपके जो कक्षा 9वीं के छात्र या छात्राएं हैं जिनकी जन्मतिथि 1/4/2007 से 31/3/2023 तक के बीच में होनी चाहिए, यानी कि 2007 के चौथे महीने से बाद का जन्म होना चाहिए और 2022-23 यानी कि पिछले साल कक्षा 8वीं भी पास होना जरूरी है। इसी प्रकार कक्षा 11वीं की छात्र छात्राएं जिनकी जन्मतिथि 1/4/2005 से 31/3/2009 के बीच में होनी चाहिए, यानी कि 2005 से और 2009 के बीच में होनी चाहिए और 2022-23 के सत्र में 11वीं कक्षा पास की होनी चाहिए। तो आवेदन के लिए आपको फॉर्म और दस्तावेज में क्या क्या चाहिए, तो छात्र छात्रा की 8वीं या 10वीं की मार्कशीट आपको साथ में चाहिए। जो भी आप छात्र फॉर्म भरवाने आ रहे हैं कक्षा 9वीं के लिए है, यदि फॉर्म भरवा रहे हैं तो कक्षा 8वीं की मार्कशीट चाहिए और 11वीं का यदि स्कॉलरशिप के लिए आप फॉर्म भरवा रहे हैं तो 10वीं की मार्कशीट चाहिए। छात्र छात्रा का आधार कार्ड चाहिए, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर चाहिए, आय का प्रमाण पत्र चाहिए, ओबीसी SBC और जो भी अन्य कैटेगरी के हैं उनका सर्टिफिकेट भी आपको साथ में लगाना होगा। और इसके लिए स्कॉलरशिप के लिए एग्जाम की तारीख 29/9/2023 है, तो ये लास्ट डेट 29/9/2023 है। तो आप इस वेबसाइट पर आकर यहाँ से न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन हेयर पर जाकर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और अपना यहाँ पर रजिस्ट्रेशन, इसके लिए आपको अप्लाई ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद में अपना ऑनलाइन फॉर्म भरना है और अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करके फॉर्म को फिलअप कर लेना है। उसके बाद में जो भी आप यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर मिल रहे हैं वो भी आपको अच्छी तरह से याद रखने हैं। पासवर्ड जो भी आप बना रहे हैं वो भी आपको याद रखने हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।